नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज बहुत ही महत्वपूर्ण जो एक खबर लेके आया हूँ मैं। लगभग 50,000 से ज़्यादा दिल्ली पुलिस के जो पद अप्रूव हुए थे, तो काफ़ी दिन से मतलब बच्चे मुझे मैसेज करके फ़ोन करके जब पूछते हैं तब मैं थोड़ा सा उसका ऑथेंटिकेशन का पता लगाता हूँ कि ऑथेंटिक है कि नहीं है। उस बारे में जब पता किया तो ये बात बहुत सही थी कि हाँ, 50,000 से ज़्यादा पद जो है अप्रूव हुए हैं, जिसमें S constable, ASI, SI मतलब ये तीनों पद सम्मिलित हैं और उसका लगभग 53,000 समथिंग वैकेंसी है और उसकी एक्चुअली अप्रूवल पहले ही मिल चुका था, मतलब डिपार्टमेंट ने अप्रूवल पहले करवा लिया था। तो अब ऐसे में ये बनता है, कुछ लोगों ने कहा कि आचार संहिता लगी हुई है तो शायद वैकेंसी नहीं, ऐसा नहीं है। याद रखिए, नई अप्रूवल नहीं मिल सकता है। अगर पहले से किसी चीज़ का अप्रूवल लगा हुआ है या अप्रूवल मिला हुआ है तो वैकेंसी अनाउंस की जा सकती है, मतलब वैकेंसी अनाउंस हो सकती है या करवाया जा सकता है, उसका रिक्रूटमेंट भी कराया सकता है। हाँ, ज्वाइनिंग नहीं करवाई जा सकती क्योंकि ज्वाइनिंग जब नई सरकार बनती है उसके ऑर्डर से होता है। तो अभी जो सबसे बड़ी महत्वपूर्ण चीज़ है कि वैकेंसी की एग्ज़ाम भी हो सकता है पूरा और उसका पूरा का पूरा उसके बारे में फिजिकल भी लिया जा सकता है, कुछ भी किया जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं। हाँ, एक चीज़ नहीं की जा सकती, मैं आपको क्या बताया, ज्वाइनिंग ली जा सकती और नई वैकेंसी को अप्रूव नहीं किया जा सकता। अब और अगर कोई वैकेंसी पहले से अप्रूव है तो उसका पूरी तरह से उसको एग्जाम कराया सकता है। तो इसमें बात करेंगे, थोड़ा सा हम बात करेंगे दिल्ली पुलिस में, जानते हैं बहुत रिनाउंड पुलिस मानी जाती है पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा। एक यहाँ की पुलिस, एक तेलंगाना। तो तेलंगाना तो फेमस नहीं होता क्योंकि हम सबकी नज़र उधर जाती नहीं है। बहुत ही स्मार्ट पुलिसिंग है वहाँ और आप अच्छा बहुत बहुत ज़्यादा टेक्निक पुलिस, टेक्नो पुलिस जो कहलाती है, तो वो आप पाएंगे तेलंगाना, मतलब तेलंगाना वगैरह में और जाकर के आंध्र प्रदेश। तो पहले आंध्र प्रदेश का ही पार्ट है तेलंगाना, अब वो अलग निकल गया है, तो वहाँ की पुलिस बहुत बढ़िया है। लेकिन दिल्ली पुलिस के एक अपना एक अलग रुतबा, अलग एक अपना इंपॉर्टेंस है, क्योंकि यहाँ का जो चाहे वो कांस्टेबल रैंक ही क्यों ना हो, एक तो पे अलाउंस बहुत बढ़िया सेंट्रल गवर्नमेंट का मिलता है, ठीक। <coughs> दूसरी चीज़, यहाँ के जो एक कांस्टेबल वर्ग होता है उसको एक कहने का मतलब एक ऑफिशियल जिस प्रकार से चीज़ें लोग इंजॉयमेंट करते हैं वही यहाँ मिलता है। मतलब जैसे अब आप देखेंगे दिल्ली पुलिस में, तो दिल्ली पुलिस के कांस्टेबल को भी आप मतलब एक जैसे एक मैं एक एग्जांपल बता रहा हूँ, बाकी तो बहुत सारी चीज़ें हैं। जैसे पिस्टल 9 mm पिस्टल जो होती है वैसे किसके लिए है, ऑफिसर का जो एक अपना हथियार कहलाता है, ऑफिसर्स जो लोग होते हैं वो उनके लिए लागू होता है, या उनका अपना पर्सनल वेपन कहलाता है। जब आप ट्रेनिंग करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो पिस्टल होती है ऑफिसर के लिए होती है। लेकिन यहाँ पर एक कांस्टेबल भी अगर कोई है, ठीक है, तो उसके पास भी आप उसको चीज़ पाएंगे। मतलब एक तो मेट्रो सिटीज़ है तो उनको ज़्यादा पावर होता है, फिर कमिश्नरी सिस्टम है, तो याद रखें कमिश्नरेट सिस्टम जो होता है काफ़ी डिफरेंट होता है। तो इसके लिए बात करेंगे सबसे पहले कि ये क्या क्या योग्यता मांगता है और आपको अभी से क्या क्या तैयारी करनी है, कौन कौन सी फिजिकल प्रिपरेशंस रखनी है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स अभी से तैयार करवा लेने हैं ताकि बाद में दिक्कत ना हो, ठीक। तो सबसे पहले तो ये जान लीजिए इसके लिए कांस्टेबल के लिए जो कौन से लोग एलिजिबल हैं वो बता देता हूँ। कोई भी जो मेल है, पहले बात करता हूँ मेल, ये है 18 साल से लेकर 21 साल तक, ठीक है। मैं जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ। अगर जनरल कैटेगरी फीमेल है तो है 18 से 25 तक, फीमेल के लिए। बात क्लियर हो गई। और मान लीजिए अगर कोई SC ST OBC का है तो OBC के लिए 3 साल और एक्स्ट्रा, तो 21 से 23 बना 24 साल तक। और अगर कोई SC ST है तो उसको 5 साल, तो कुल मिलाकर के उसका कितना हो जाएगा 26 साल तक। तो ये एक प्रकार का सिस्टम है। और समय समय पर गवर्नमेंट क्या करती है, इसको बढ़ाती रहती है, घटा भी सकती है, लेकिन ज़्यादातर यही होता है 3 और 5 का। OBC को 3 साल का और SC ST को 5 साल का एक्सटेंड दिया जाता है हर सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जाम के, उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। लेकिन जो जनरल कैटेगरी के हैं उनका 18 से 21 साल तक का याद रखना आपको, ये बहुत कंपलसरी है। इन चीज़ों को अगर आप ध्यान में रखेंगे तो मुझे लगता है कि बाद में ना फॉर्म भरने में ना कोई दिक्कत होगी ना कोई परेशानी। इसके अलावा इसमें और आपकी योग्यता क्या होती है, 12th पास होता है, ठीक है, 12वीं पास होना चाहिए आपका। ये जो लोग अभी 12वीं में हैं, एग्जाम देने जा रहे हैं, वो भी आराम से एलिजिबल हो जाएंगे। जब तक ये फॉर्म जब भी आएगा तब तक आप बिल्कुल आ जाएंगे, रिजल्ट आपका अनाउंस हो जाएगा। कोशिश ये रहती है कि इसमें उसी को लिया जाता है जो पास हो चुका होता है, जिसका रिजल्ट आ चुका होता है, ठीक है। इसके अलावा इसमें एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको बनवा कर अपना DL driving licence, light motor vehicle का चाहे बना लीजिए, LMV बना लीजिए, मोटरसाइकिल बना लीजिए, कंपलसरी है, ध्यान रखना आप दिल्ली में। तो अभी से अगर आप 18 साल के हैं and willing to join Delhi police, so definitely आप जाइए अपने अथॉरिटी में, आसपास जो अथॉरिटी आपकी ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी है वहाँ ड्राइविंग लाइसेंस बनवाइए, या कि किसी भी राज्य के आप हैं। पहली बात तो एक दिल्ली पुलिस में किसी भी राज्य का व्यक्ति फॉर्म भर सकता है, क्लियर बात। किसी भी राज्य का, ऑल इंडिया में कहीं के भी हैं आप, अगर 18 से 21 साल के हैं। हाँ, बाहर के बच्चों को जो है अलाउ किया जाता है वो 18 से 21 अलाउ किया जाता है, और SC ST तो उनको है ही, लेकिन जो OBC होते हैं वो दिल्ली का कंपलसरी होना जरूरी है, ठीक है। तो ये चीज़ मेरे को याद रखें, रिजर्वेशन दिल्ली वालों को मिलता है, लेकिन बाहर के अगर आप हैं 18 से 21 के हैं तो आप बिल्कुल इसमें फॉर्म भर सकते हैं, ठीक। तो आपके पास यहाँ के लिए ड्राइविंग लाइसेंस होना कंपलसरी है, तो अभी से पहले बनवा लें। दूसरी चीज़ इसमें यार जो फिजिकल होता है ना, वो जो होता है वो होता है 1600 मीटर का 6 मिनट में। अब यार इसके लिए तो ज़रूरी है कि प्रिपरेशंस करने से पहले इसकी मेहनत करना ज़रूरी है। बच्चे बहुत छट जाते हैं, बहुत ज़्यादा बच्चे निकल जाते हैं अगर फिजिकल उनके पास नहीं होता तो। फिजिकल प्रिपरेशंस करना बहुत ही कंपलसरी है, अभी से लग जाए आप, क्योंकि आप अगर अभी से लगेंगे फिजिकल तो आपका एक तो क्या होगा, जब फिजिकल की प्रैक्टिस करेंगे ना तो आपका दिमाग भी बहुत एक्टिव रहेगा, तो उसके साथ साथ और चीज़ कर पाएंगे। अभी मॉर्निंग वॉक या सबसे अच्छी चीज़, कोई फिजिकल एकेडमी ज्वाइन करिए। एक फिजिकल एकेडमी बता रहा हूँ आपको, physical academy AD Delhi physical academy, AD Delhi physical academy, ठीक है।
ये तो याद रखेंगे AD Delhi physical academy, ठीक। ये एकेडमी खैर जो है तो इसमें बहुत सारे विशेषज्ञ वगैरह भी हैं, अच्छी चीज़ इसमें है, डॉक्टर्स वगैरह सब हैं इसमें, बहुत बढ़िया एक्सपर्ट बैठते हैं इसमें। और मतलब क्योंकि मैं उससे जुड़ा हुआ हूँ तो मैं बता रहा हूँ उसमें कि एक बाकायदा तरीकों के साथ वहाँ पर जो भी ट्रेनिंग देगा वो सेलेक्टेड टाइप के होंगे, तो वही ट्रेनिंग दे पाते हैं, मतलब ऐसा नहीं कोई भी दौड़ाना शुरू कर दे आपको। और बहुत तरीके के साथ, बहुत मतलब कहने का मतलब कि 1600 मीटर या फिर लॉन्ग जंप भी है, ठीक है। और साथ में फिर आपका मतलब कुछ जगहों पर शॉर्ट पुट होता है, तो खैर यहाँ पर शॉर्ट पुट में तो लॉन्ग जंप तो इससे कराते कराता है, तो ये आपको कंपलसरी कंप्लीट होना जरूरी है। इसके अलावा इसका जो सिलेबस होता है बहुत आसान होता है, मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश और जीके। अब दिक्कत इस चीज़ की है कि उस कंपटीशन में आता सबको है, ऐसा नहीं कि इस कंपटीशन आता सबको नहीं आता है, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि कंपटीशन में एक समय की दिक्कत होती है कि एक छोटे से समय में कैसे ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लाएं। वैसे 70 से 75 तक जाके 100 में कट ऑफ जाती, ज़्यादा भी नहीं जाती, लेकिन वो 70-75 क्योंकि आपको पता है कि एसएससी कंडक्ट कराती है एग्जाम को, तो वो बहुत बड़ा दिक्कत हो जाती है। कई बार एसएससी कर देती है, या अगर अब तो एनटीए शायद करे, एनटीए ने तो एसएससी करेगी करेगी। तो ये एक बहुत बड़ी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि उसके एग्जाम के अकॉर्डिंग प्रिपरेशंस करें, क्योंकि एक बार इसमें लगने का मतलब है लाइफ सेट है, क्योंकि दिल्ली के बाहर कहीं कहीं जाना नहीं है, दिल्ली के अंदर सब लोग दिल्ली भागना चाहते हैं, बड़े बड़े अधिकारियों की जो कहीं ड्यूटी लग जाती है, आईएएस है, इवन आईपीएस है, तो वो भी भागना चाहते हैं दिल्ली, भैया ठीक कोई बात नहीं, किसी पर अटैचमेंट मिल जाए, तो बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत सुविधाएं मिलती हैं दिल्ली पुलिस में, ये करना है। तो ये एक रहा आपका क्लियर। तो योग्यता, फिजिकल मैंने सब कुछ बता दिया, क्लियर। ज्वाइन करना है तो दोनों चीज़, इसके रिटर्न की प्रैक्टिस के लिए रिटर्न क्लास ज्वाइन करना है तो ये तो Chauhan Academy जिंदाबाद, ठीक है, सबसे सही में सबसे सस्ते में, ठीक है। आपको ऑनलाइन क्लासेस यहाँ ज्वाइन कर लीजिए, अभी चाहे तो अभी कर सकते हैं, ठीक है, हार्डली 2000-2500 लगता है और कोई दिक्कत नहीं। और एडी दिल्ली फिजिकल एकेडमी अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो एडी दिल्ली फिजिकल एकेडमी में आपको लगभग 1500 रुपये लगेंगे, है ना। 1500 रुपये में आपकी कंप्लीट, जब तक फिजिकल होगा तब तक फिजिकल चलता है। तो फिजिकल के साथ साथ योगा थेरेपिस्ट, डॉक्टर सब है यार, मतलब बहुत बेस्ट, ठीक। अच्छा, दूसरा एएसआई। अब एएसआई दो प्रकार की वैकेंसी आती है इसमें, खासकर एएसआई की वैकेंसी में <laughs> कंप्यूटर वाले की आती है, इसमें जॉब आती है। ये भी 12+2 मांगता है, लेकिन इसके साथ कंप्यूटर का डिप्लोमा मांगता है एएसआई के लिए। बाकी फिजिकल क्राइटेरिया जो होते हैं वही रहता है उसमें। अब आती बात सब इंस्पेक्टर की, 2 स्टार वैकेंसी है, बड़ी मतलब कहने का मतलब ये काफ़ी डिमांड वैकेंसी रहती है, किसी भी स्टेट में आए तो दिल्ली पुलिस के तो और भी ज़्यादा रहेगी। तो इस पर जो है वो याद रखेंगे 18 से 25 साल तक की एज होना चाहिए जनरल कैटेगरी के लिए, 18 से 25 साल मेल के लिए, फीमेल के लिए 18 से 28 साल, ठीक। और जो ओबीसी वगैरह है, ठीक है, उनके लिए बढ़ जाएगी, ये हो जाएगी 28 साल तक, और अगर एससी एसटी तो हो जाएगी कितने 30 साल तक। बस मतलब बहुत सिंपल, बहुत क्लियर बात बता यार।
क्या होना चाहिए, ग्रेजुएशन होना चाहिए आपका कंप्लीट, और इसके लिए भी 1600 मीटर की रनिंग है। मतलब रनिंग दोनों के लिए सेम है, फिजिकल जो है दोनों के लिए सेम है। तो इसके लिए भी आप अभी से ज्वाइन कर सकते हैं फिजिकल एकेडमी, ठीक है, AD Delhi physical academy. और रिटर्न के लिए हमारे पास जो बैच शुरू हो रहे हैं तो उन बैच में आप एडमिशन ले सकते हैं और उस बैच में आप अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन कराने के लिए एक नंबर तो बताया नहीं मैंने आपको, ये दोनों रजिस्ट्रेशन के लिए दिल्ली फिजिकल एकेडमी के लिए भी आपको 7827282211 नंबर, और साथ में रिटर्न एग्जाम के लिए भी 7827282211, दोनों की प्रिपरेशन के लिए, चाहे वो रिटर्न एग्जाम हो आपका और चाहे वो फिजिकल हो, ये दोनों के लिए आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और आपकी पूरी की पूरी प्रिपरेशन तब तक कंप्लीट करा के रख दी जाएगी ताकि आप उसको कर सके, घर बैठ के कर सके बहुत आनंदपूर्वक। अच्छा, साथ ही साथ एक और चीज़ बताना चाहूँगा आपको मैं, इसका जो सिलेबस होता है दोनों का लगभग लगभग सेम हो जाता है, वही चीज़ पढ़नी होती है, बस उसमें टायर बढ़ा देगा, अलग बात है, 1 टायर 2 टायर कर देगा, नहीं तो एक ही, इसका तो सिंगल मोड एग्जाम होता है कांस्टेबल के लिए। तो आप अपना भविष्य बनाइए यार, उसके लिए मैं ये नहीं कहूँगा कि आप हमें मेरी एकेडमी ज्वाइन करिए, जो भी आपको अच्छा लगे, जो भी आपको उचित मार्गदर्शन दे सके आपकी लाइफ के लिए, तो कर सकते हैं आप। और बाकी जो भी कोई अगर आपको डाउट होता है, कोई क्वेरी होती है, हाँ आवश्यक क्वेरी, तो बाकी तो कमेंट डाल दीजिए, मैं कमेंट अक्सर पढ़ता ही रहता हूँ, तो वहाँ से मैसेज कर दूँगा। नहीं तो आप ये जो है नंबर में जा कर के व्हाट्सअप कर देंगे। प्रिपरेशन वाले ध्यान रखें, अगर आपको फिजिकल ट्रेनिंग लेना है तो बस इतना लिखना है, Delhi physical, Delhi police physical, बस इतना लिख के व्हाट्सअप कर दीजिए, क्लियर, ठीक। अगर किसी को रिटर्न के लेना है तो दिल्ली पुलिस रिटर्न व्हाट्सअप कर दे, या दोनों लेना है तो फिजिकल प्लस रिटर्न लिख करके भेज दे दिल्ली पुलिस, तो उसी के हिसाब से उनका बैच बनाया जाएगा, एक पेड ग्रुप बनाया जाएगा और आपको पूरी की पूरी प्रिपरेशन कराई जाएगी। अच्छा, एक और चीज़ ध्यान रखिए, जिनको करना है ना वो शुरू कर दो, हकीकत कह रहा हूँ, नहीं करना तो फिर अलग बात है, लेकिन जिनको करना है वो शुरू कर दीजिए, क्योंकि जितनी वैकेंसी आती हैं उतने लोग तो सेलेक्ट होंगे, उन्हें कोई रोक नहीं सकता। हाँ, रोकते आप खुद को, या कि आप सेलेक्ट नहीं होंगे, या कि वो नहीं सेलेक्ट होगा जो चाहता तो लेकिन कर नहीं रहा है। दो तीन प्रकार के लोग होते हैं, एक होते हैं चाहते हैं करते भी नहीं, एक होते हैं जो ठीक है नहीं चाहते करने चले जाते हैं, एक होते हैं चाहते भी हैं और अचीव भी करते हैं। तो आप उनमें बनिए कि हाँ चाहिए भी और उसको अचीव भी करिए, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मैं दिनेश कुमार अलविदा लेता हूँ आपसे, फिर मिलूंगा किसी और नई जानकारी के साथ। जय हिंद।